अंडर 25 की स्मार्टफोन कैटेगरी आज की डेट में अंडर 20 के की स्मार्टफोन कैटेगरी बन चुकी है। सोचो आप लोग, जो स्मार्टफोन आप अभी कुछ वक्त पहले तक अंडर 20 के में खरीद रहे थे, वही स्मार्टफोन वही स्पेसिफिकेशंस के साथ करंटली आप 25,000 के प्राइस टैग पे खरीद रहे हो। इस कैटेगरी में आपको ऑप्शंस भी सबसे ज्यादा देखने को मिलते हैं, जो कि थोड़ा टिपिकल बना देता है डिसीजन लेना कि कौन सा स्मार्टफोन आपकी सारी रिक्वायरमेंट्स पूरी करेगा। तो हमने आपकी यही प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश करी है इस वीडियो में। हमने शॉर्टलिस्ट करे हैं पांच बेहतरीन स्मार्टफोन जो करंटली आप 25,000 के आसपास खरीद पाएंगे और हमने इनको रैंक भी करा है ताकि डिसीजन लेना थोड़ा आसान हो जाए। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो। तो आप में से काफी लोग ऐसे हैं जो सिर्फ सैमसंग का स्मार्टफोन खरीदना चाहते हैं और 25,000 के प्राइस टैग पे आप जो सैमसंग का सबसे बेस्ट स्मार्टफोन खरीद सकते हैं वो है M53। इस फोन में आपको 6.7 इंच का फुल एच डी प्लस 120 हर्ट्ज का सुपर एमोलेड प्लस डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको वाइड वन एल वन का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा, इससे आप ओटीटी प्लेटफॉर्म पे एचडीआर कंटेंट स्ट्रीम नहीं कर पाएंगे। साथ ही ये स्मार्टफोन परफॉर्मेंस के मामले में भी ज्यादा अच्छा नहीं है। इसमें आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी 900 प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। इसका AnTuTu बेंचमार्क स्कोर है 4,41,000, मगर इसमें हमें काफी अच्छा कैमरा देखने को मिल जाता है। ये इकलौता स्मार्टफोन है इस लिस्ट का जिसके रियर में आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। 108 मेगापिक्सल का आपको प्राइमरी लेंस देखने को मिलेगा, इससे आप 4K वीडियो ले पाओगे 30 FPS पे। और फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 32 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप और इससे भी आप 4K वीडियो ले पाओगे 30 FPS पे। 5000 mAh की लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलती है। प्रीमियम स्मार्टफोन्स की तरह स्मार्टफोन में भी आपको चार्जिंग ब्रिक देखने को नहीं मिलेगी। यहाँ पे आपको 12 5G बैंड देखने को मिल जाएंगे। ये smartphone out of the box Android 12 पे आता है और इसमें आपको 2 साल के मेजर अपडेट्स देखने को मिलेंगे, यानी एंड्रॉइड 14 के बाद इसमें आपको ओएस अपडेट देखने को नहीं मिलेंगे। और यहाँ पे 3.5 mm जैक और स्टीरियो स्पीकर भी मिसिंग है। और आखिरी में बात करते हैं प्राइस की, तो करंटली स्मार्टफोन का जो लिस्टेड प्राइस है वह 26,000, मगर स्मार्टफोन का जो अभी प्राइस है वो थोड़ा बढ़ा हुआ है। जनरली ये फोन आपको 21 से 22 हजार रुपए के बीच देखने को मिल जाएगा। अब बढ़ते हैं एक ऐसे स्मार्टफोन की तरफ जो कि गेमर्स को काफी पसंद आएगा। इसमें आप BGMI 90 FPS पे खेल पाएंगे और आप समझ ही गए होंगे हम बात कर रहे हैं Redmi K50i की। इस फोन में आपको 6.6 इंच का फुल एच डी प्लस 144 हर्ट्ज का IPS LCD डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। तो ये इकलौता नेगेटिव पॉइंट है स्मार्टफोन का। अगर इसमें एमोलेड डिस्प्ले दिया गया होता तो काफी अच्छा पैकेज होता। परफॉर्मेंस तो इसमें आपको काफी जबरदस्त देखने को मिलता है। इसमें आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी 8100 प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। इसका AnTuTu बेंचमार्क स्कोर है 8,22,000 और परफॉर्मेंस के मामले में ये स्मार्टफोन 30,000 के जो स्मार्टफोन्स आ रहे हैं उनको भी बीट कर सकता है। बात करें कैमरा की, तो इस फोन के रियर में आपको 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस देखने को मिलेगा, या तो सैमसंग के GW1 सेंसर के साथ। इसके साथ ही इस फोन के फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप। 5000 mAh की लिथियम पॉलीमर बैटरी देखने को मिल जाती है। साथ ही स्मार्टफोन के बॉक्स में आपको चार्जिंग ब्रिक भी देखने को मिलेगी। इसमें आपको 67 वॉट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिलती है जो कि 46 मिनट लेती है इस फोन को फुल चार्ज करने में। और Redmi K सीरीज की एक और काफी अच्छी चीज है, इसमें आपको एड्स और ब्लोटवेयर बिल्कुल देखने को नहीं मिलते हैं। साथ ही स्मार्टफोन में आपको 12 5G बैंड देखने को मिल जाएंगे। ऑल्दो स्मार्टफोन में आप मेमोरी एक्सटेंड नहीं कर पाएंगे, मगर इसमें आपको 3.5 mm जैक और स्टीरियो स्पीकर दोनों ही देखने को मिल जाता है डॉल्बी एटमॉस के सपोर्ट के साथ। और बात करें प्राइस की, तो करंटली स्मार्टफोन को आप 23,000 में खरीद पाएंगे। अब बढ़ते हैं हमारी लिस्ट की थर्ड पोजीशन के स्मार्टफोन पे, और ये स्मार्टफोन उन लोगों के लिए जिनको थोड़ा प्रीमियम दिखने वाला फोन चाहिए। ये इकलौता स्मार्टफोन है इस लिस्ट का जिसमें आपको कर्व डिस्प्ले भी देखने को मिल जाता है, जो कि इसके लुक्स को काफी प्रीमियम बना देता है। और हम जिस फोन की बात कर रहे हैं वो है Realme की तरफ से 10 Pro Plus। इस फोन में आपको 6.7 इंच का फुल एच डी प्लस 120 हर्ट्ज का कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। इसके बेजल्स काफी थिन है और Realme का तो ये भी क्लेम करना है ये S22 Ultra से भी कम है। यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस भी डिसेंट देखने को मिल जाता है। इसमें आपको MediaTek Dimensity 1080 प्रोसेसर देखने को मिलता है और लुक्स के बाद इस फोन की जो सबसे बिगेस्ट हाईलाइट है वो है इस फोन का कैमरा। Realme के मिड रेंज स्मार्टफोन्स में हमें काफी अच्छा कैमरा देखने को मिल जाता है और इस स्मार्टफोन ने भी Realme 9 Pro Plus की लेगेसी को कंटिन्यू रखा है। इस फोन के रियर में आपको 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस देखने को मिलता है। ये आता है सैमसंग के HM6 सेंसर के साथ और इसमें आपको क्वालिटी Realme 9 Pro Plus के जैसी ही देखने को मिलती है, मगर यहाँ पे सिर्फ OIS मिसिंग है। और फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप। इस फोन में आपको 5000 mAh की लिथियम पॉलीमर बैटरी देखने को मिलती है। साथ ही ये फोन सपोर्ट करता है 67 वॉट की फास्ट चार्जिंग, मगर स्मार्टफोन की बॉक्स में आपको 80 वॉट का चार्जर देखने को मिलेगा जो कि लेता है 17 मिनट इस फोन को 50% चार्ज करने में। यहाँ पे आपको एंड्रॉइड 13 पे बेस्ड Realme UI 4.0 देखने को मिलता है और इसमें आपको काफी ज्यादा प्री इंस्टॉल ऐप्स देखने को मिलने वाले हैं। और स्मार्टफोन में 3.5 जैक भी मिसिंग है। और बात करें प्राइस की तो करंटली स्मार्टफोन को आप 25,000 में खरीद पाएंगे। तो अगर आप स्मार्टफोन की जो सॉफ्टवेयर सिचुएशन है उससे ओके हो तो ये काफी अच्छा पैकेज है। और साथ ही स्मार्टफोन को अगर आप खरीदने का मन बना रहे हैं तो इसका बेस्ट बैंक लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इसके अलावा भी आपको स्मार्टफोन परचेज कर रहे हैं तो उनका भी लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बढ़ते हैं कैसे स्मार्टफोन की तरफ जिसमें आपको काफी अच्छा डिजाइन देखने को मिल जाता है, इसका परफॉर्मेंस भी काफी अच्छा है और साथ ही इसका जो डिस्प्ले है वो भी काफी जबरदस्त है। और हम जिस फोन की बात कर रहे हैं वो है Moto S30। इस फोन में आपको 6.5 इंच का फुल एच डी प्लस 144 हर्ट्ज का ओलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। तो स्मार्टफोन का डिस्प्ले काफी अच्छा है। इसमें आपको स्नैपड्रैगन 778G प्लस प्रोसेसर देखने को मिलता है जिसका AnTuTu बेंचमार्क स्कोर है 5,41,000। बात करें कैमरा की तो इस फोन के लिए में आपको 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस देखने को मिलेगा और फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 32 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप। इन दोनों से ही आप 4K वीडियो ले पाएंगे 30 FPS पे। 4000 mAh की बैटरी देखने को मिलती है 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ जो कि लेती है 53 मिनट इस फोन को 2200% चार्ज करने में। मोटोरोला है तो आपको नियर स्टॉक एंड्रॉइड एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा बिना किसी एड्स और ब्लोटवेयर के। साथ ही इसमें आपको IP52 की वाटर और डस्ट रेजिस्टेंस की रेटिंग भी देखने को मिल जाती है। बात करें प्राइस की तो करंट स्मार्टफोन को आप 25,000 में खरीद पाएंगे। और फाइनली हम आ गए अपने लिस्ट के नंबर वन पोजीशन के स्मार्टफोन पे और ये स्मार्टफोन एग्जैक्टली पच्चीस हजार का नहीं है, इसके लिए आपको थोड़ा बजट अपना एक्सटेंड करना पड़ेगा। तो आप में से काफी लोग ये कमेंट करते हो कि पच्चीस हजार की वीडियो है तो इसमें छब्बीस हजार का या सत्ताईस हजार का स्मार्टफोन क्यों रखा है। तो अगर आपको एक दो हजार रुपए बजट एक्सटेंड करके एक अच्छी डील मिल रही हो तो आपको डेफिनेटली उसके साथ जाना चाहिए। और यहाँ पे हम जिस फोन की बात कर रहे हैं वो है Nothing Phone 1। इस फोन में आपको सिक्स पॉइंट फाइव फाइव इंच का full H D plus one twenty hertz का ओलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। इसके प्रोटेक्शन के लिए गोरिल्ला ग्लास फाइव भी दिया गया है और नो डाउट स्मार्टफोन का डिस्प्ले काफी अच्छा है। साथ ही परफॉर्मेंस की बात करें तो इसमें आपको स्नैपड्रैगन 778G प्लस प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। इसका AnTuTu बेंचमार्क स्कोर है फाइव लाख फिफ्टी वन थाउजेंड। तो परफॉर्मेंस में भी ये स्मार्टफोन डिसेंट है, मगर एक चीज में ये स्मार्टफोन काफी अच्छा है वो है इस फोन का रियर कैमरा। इस फोन के रियर में आपको 50 प्लस 50 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। या तो सोनी के M X seven double six sensor के साथ यहाँ पे आपको OIS के सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है।
इससे आप 4K वीडियो ले पाएंगे 30 FPS पे। और फ्रंट पे आपको देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप। यहाँ पे आपको सोनी का MX471 सेंसर देखने को मिल जाता है, इससे आप फुल एचडी वीडियो ले पाएंगे 30 FPS पे। यहाँ पे आपको 4500 mAh की लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलती है 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ। और ये इकलौता स्मार्टफोन है इस लिस्ट का जिसमें आपको वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट भी देखने को मिलता है। इस फोन में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर के साथ साथ IP53 की वाटर रेजिस्टेंस की रेटिंग भी देखने को मिल जाती है। और बात करें प्राइस की तो करंटली स्मार्टफोन का लिस्टेड प्राइस है 30,000 और स्मार्टफोन का करंटली प्राइस बढ़ा हुआ है। पिछले 2 से 3 महीने से ये फोन हमें 26 से 27 हजार रुपए में देखने को मिल रहा था। तो आप थोड़ा वेट करो, ये स्मार्टफोन आपको वापस से 26 से 27 हजार रुपए में देखने को मिल जाएगा और स्मार्टफोन को आप ऑफलाइन भी ट्राई कर सकते हो। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। आप मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ कि 1-2 हजार रुपए बजट एक्सटेंड करके जो अच्छी डील मिल रही है, क्या मेरे को उन्हें लिस्ट में शामिल करना चाहिए। साथ ही वीडियो अगर पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब कर देना। और अगर आपको जानना है best smartphone under 30,000 के बारे में तो उस वीडियो का लिंक आपको स्क्रीन में इधर देखने को मिल जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।